हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? I hope अच्छे होंगे, अपना ज़िंदगी में अच्छा कर रहे होंगे और हमारा प्रेडिक्शन से रोजाना फैंटेसी से ढेर सारा पैसा बना रहे होंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो कि मैच खेला जाएगा India vs England के बीच में, और आज सुपर संडे का दिन है और आज के दिन पे इतना बड़ा मैच, तो आप लोग समझ रहे हो कि आज क्या होने वाला है। एक तरफ है हमारा इंडिया, दूसरी तरफ है इंग्लैंड जो कि हमारा दुश्मन है, ठीक है। तो देखिए बस आपका दिमाग में जो भी चल रहा है, आपका दिमाग में क्या चल रहा है कि मैं रोहित शर्मा को कैप्टन करूं या विराट कोहली को कैप्टन करूं, क्या आज जॉस बटलर को मैं टीम में रखूं या नहीं रखूं, ठीक है, क्या आज जो रूट को वाइस कैप्टन देना सही रहेगा कि नहीं, क्या मैं कुलदीप को आज जीएल में ट्राई कर सकता हूं कि नहीं, ये जो भी आपका दिमाग में चल रहा है ना, वो चलने दो। इस वीडियो कंप्लीट वॉच करने के बाद आपको एकदम जेन्युइन हंड्रेड परसेंट सही प्रेडिक्शन मिल जाएगा, जिससे आपका पुराना सोच पूरा बदल जाएगा और आप खुद एक बेस्ट टीम बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट वॉच करना है। और हाँ, मैच शुरू होने से 30 मिनट पहले आपको हमारा Smart Fantasy Telegram चैनल पर एक्टिव रहना पड़ेगा। बट अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन नहीं किया तो कैसे आप यहाँ पर एक्टिव रहोगे? बट कोई बात नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद चला जाना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे सीधा हमारे Smart Fantasy टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे। ज्वाइन रिक्वेस्ट एक बटन मिल जाएगा आपको, उसमें क्लिक करते ही आप हमारा टेलीग्राम चैनल के अंदर जुड़ जाओगे, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैच शुरू होने से 30 मिनट पहले आपको यहाँ पर एक्टिव रहना पड़ेगा, ओके। तो फर्स्ट हम चेक करेंगे वेन्यू डिटेल। तो देखिए बॉस, शुरू में मैं आप लोगों को बताया कि वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखना, तभी जाके आपको सारा चीजें समझ में आएगा। इस ग्राउंड पे अभी तक ओडीआई मैच की अगर हम बात करें, सात मैच खेला गया, बैटिंग फर्स्ट तीन मैच, बैटिंग सेकंड ने चार मैच जीता है। तो इससे ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं है, चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे, दोनों टीम्स को इक्वल सपोर्ट मिलता है। फास्ट इनिंग की अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें तो दो सौ दस है, ठीक है, जो कि एक लो स्कोरिंग आप लोग मान सकते हैं। आप देखो बस, मैं लो स्कोरिंग किस लिए बोल रहा हूं, साउथ अफ्रीका जैसा टीम ने यहाँ पर तीन सौ ग्यारह बनाया और अफगानिस्तान टीम ने दोस्तों एक सौ चौरानवे बनाया था। और आज दोनों ऐसा टीम है जो कि एक दूसरे पे भारी पड़ सकते हैं, दोनों टीम भाई टक्कर दे सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, ठीक है। इसलिए अगर किसी का बैट्समैन चल गया तो हो सकता है कि दोस्तों आज 300 प्लस स्कोर बन जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि 250 के अंदर ही स्कोर अटक जाए, ठीक है। बहुत ही कम चांस है कि हाई स्कोरिंग बने, ओके ना।
स्कोरिंग पैटर्न की अगर हम बात करें, 200 से नीचे दो बार बना है, 200 से लेकर 250 के बीच में तीन बार, 300 दोस्तों ओनली एक बार गया था और 300 प्लस एक बार गया था। तो आप लोग समझ रहे हो कि स्कोर 200 से नीचे, दो सौ से लेकर 250 के बीच में दोस्तों मैक्सिमम टाइम बना है। इसलिए मैं आप लोगों को बताया था कि ये स्कोर ज़्यादातर बनेगा तो 270, ठीक है, उससे ज़्यादा मेरे हिसाब से नहीं जाएगा। मतलब ये एक मीडियम एवरेज स्कोरिंग ग्राउंड है। अब जिस ग्राउंड पे 250 या 270 स्कोर बनेगा उस ग्राउंड पे हमें टॉप ऑर्डर्स की ऑलराउंडर एंड बेस्ट बॉलर्स पे फोकस करना पड़ेगा। गिनी चुनी सिलेक्टेड 2-3 बैट्समैन पिक कर लो, बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आपको कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। अब हम चेक करेंगे लास्ट फोर मैच की डाटा जो किसी वेन्यू पर खेला गया था। देख लो, नेदरलैंड ने बनाया था दो सौ बासठ, दस विकेट चला गया था। श्रीलंका दोस्तों मैच को चेंज कर लिया। स्पिनर ने लिया पांच, पेसर्स ने लिया नौ विकेट। श्रीलंका दोस्तों फिर यहाँ पर खेला दो सौ नौ, ऑल आउट हो गया था। ऑस्ट्रेलिया दोस्तों मैच को जीत लिया था। स्पिनर लिया दोस्तों छह, पेसर सात। साउथ अफ्रीका तीन सौ ग्यारह जो किसी ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर है, और ऑस्ट्रेलिया दोस्तों यहाँ पर मैच को चेंज ही नहीं कर पाया, ठीक है। स्पिनर ले लिया सात, पेसर्स ने लिया दोस्तों दस विकेट। फिर यहाँ पर साउथ अफ्रीका खेला है दोस्तों दो सौ पचास। इंडिया दोस्तों देख लो, इंडिया यहाँ पर मैच खेला है और कितना रन बनाया, दो सौ चालीस और आठ विकेट चला गया था, ठीक है। स्पिनर ने चार, पेसर्स ने दोस्तों आठ विकेट लिया है। तो सीधी सीधी बात है, आपको जो नोट करना है कि इस ग्राउंड पर ज़्यादातर पेसर्स को सपोर्ट मिलता है, बट आपको स्पिनर बॉलर भी लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि सारे के सारे आपने पेसर्स बॉलर भर लिया, ठीक है। पेसर्स एंड स्पिनर को मिला के लेना पड़ेगा। और इंडिया जैसा टीम दोस्तों यहाँ पर दो सौ चालीस बनाया, तो आप लोगों को शुरुआत में मैं बताया था कि ज़्यादातर स्कोर जाएगा तो दो सौ सत्तर, ठीक है। और हर एक मैच में आप लोग देख लो बारह से लेकर पंद्रह विकेट इजीली जा रही है। इसमें तो सत्रह विकेट, इसमें पंद्रह विकेट, इसमें पंद्रह विकेट और इसमें भी बारह विकेट। तो बारह से लेकर पंद्रह विकेट जाएगा, मतलब बॉलर्स को हंड्रेड परसेंट सपोर्ट मिलेगा। तो हमें बॉलर्स फेवरेट टीम बनाना चाहिए। ओके, चलो ये तो क्लियर हो गया। अब हम चेक करेंगे दोनों टीम्स की रिसेंट मैचेस की डाटा, ठीक है। इंग्लैंड के अगर हम लास्ट फाइव मैचेस की बात करें तो ओनली एक मैच जीता, चार मैच हारा है। इंडिया लगातार पांच मैच जीत के आ रहे हैं, ठीक है। तो चाहे डाटा कुछ भी बोले, हम तो हमारा इंडिया को सपोर्ट करेंगे हमेशा की तरह, ठीक है ना। तो दोस्तों डाटा भी यही बोल रहे हैं कि हमारा इंडिया टीम स्ट्रांग है। अब इंग्लैंड का लास्ट पांच मैचेस का डाटा देख लो, 156, 170 ऑल आउट हो गया, ठीक है। फिर अफगानिस्तान के सामने भी भाई ऑल आउट हो गया। फिर बांग्लादेश के खिलाफ 300 प्लस बनाया था और यहाँ पर दोस्तों 250 प्लस बनाया था। हमारा इंडिया टीम देख लो यार, हर एक मैचेस में 270 करके स्कोर बना रहा है। किसी भी मतलब टीम के खिलाफ इसको मतलब भिड़ा दो, ये हरा के रख देगा दूसरा टीम को, और इसीलिए लगातार पांच मैचेस जीता है। तो इससे आप लोगों को पता चल गया कि करंट सिचुएशन अगर हम चेक करें तो हमारा इंडिया टीम बहुत ही आगे है। और इस सीरीज में खास करके अगर हम बात करें तो हमारा इंडिया टीम सबसे अच्छा खेल रहा है दोस्तों। आई होप इस बार हम फाइनली जीत जाए, ठीक है। चलो पाकिस्तान को हरा दिया ना, तो समझ लो कि बात खत्म वहीं पर।
अब हम चेक करने वाले हैं हेड टू हेड की डाटा। तो उससे तो आप लोग पता चल गया कि इंडिया स्ट्रांग है। तो हेड टू हेड में 106 मैच खेला गया, तीन मैच में नो रिजल्ट रहा था, दो मैच दोस्तों टाई हो गया था। इंडिया ने जीता था 57 मैच एंड इंग्लैंड ने जीता है दोस्तों 44 मैच। तो यहाँ पर भी डाटा यही बोल रहे हैं कि हमारा इंडिया टीम स्ट्रांग है। अब अगर आपको पहले से ही पता है कि हमारा इंडिया टीम स्ट्रांग है एंड इंडिया आज का मैच फिर से विन कर सकते हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप इंडिया से मैक्सिमम प्लेयर पिक कर लो एंड इंग्लैंड की साइड से आप मिनिमम प्लेयर्स पिक कर लो। ऐसे करके आपको कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। और कुछ जीएल में ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना जहां पर आप इंग्लैंड फेवर टीम बना रहे हो, क्योंकि जीएल में कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। कुछ टीम आपको ऐसा बनाना पड़ेगा जीएल के लिए, बट स्मॉल लीग में आपको इंडिया को सपोर्ट करके टीम बनाना चाहिए। चलो हेड टू हेड के अगर हम लास्ट तीन मैचेस का डाटा चेक करें तो एक एक प्लेयर दोस्तों इंपॉर्टेंट है, मैं डबल टिक मार्क लगा दूंगा। ये मैच खेला गया था 17 जुलाई 2022 को, इंग्लैंड ने बनाया था 259, इंडिया ने चेंज कर लिया। बाटलर का 60 था, मोइन अली का 34 था, टॉपली ने तीन विकेट लिया था दोस्तों। फिर इनके साइड से हार्दिक पांड्या का 71 था, हार्दिक पांड्या का साथ में चार विकेट था एंड सिराज को मिला था दो विकेट। फिर यहाँ पर दोस्तों मोइन अली का नाम और एक बार आप लोग देख लो, ज़्यादा स्कोर नहीं है, कम ही स्कोर है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपली दोस्तों यहाँ पर छः विकेट, यहाँ पर तीन विकेट। फिर हार्दिक पांड्या दोस्तों रन के साथ एंड विकेट भी लिया है, ठीक है। तो हार्दिक पांड्या भी इंपॉर्टेंट है। अब तीसरा मैच देख लो, फिर से बाटलर का नाम दोस्तों आ रहा है, ठीक है ना। इनके साइड से आ, नाम दोस्तों और कोई नहीं है। तो सीधी सीधी बात है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों बाटलर पर, मोइन अली पे थोड़ा बहुत, टॉपली मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनके साइड से हार्दिक पांड्या, ठीक है। ये जो चार खिलाड़ी मैंने येलो टिक लगा दिया, ये चार खिलाड़ी को आपको हर एक टीम पर रखना है। हाँ, अगर आफ्टर टॉस कोई नहीं खेलेगा तो ऐसा मतलब उसको रखने से तो फायदा नहीं है, तो उसको तो आपको हटाना ही पड़ेगा। अगर खेलेगा तो ये चार खिलाड़ी को आपको रखना पड़ेगा। अब हम एक दूसरा दुनिया पे आ जाएंगे जहां पर हम बात करेंगे क्या रहेगी दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन। साथ ही साथ ही मैं आप लोगों को बताऊंगा हर एक खिलाड़ी की ऑल ओवर ओडीआई करियर के स्टेट, जैसे कि उन्होंने कितना मैच खेला, कितना रन बनाया, कितना एवरेज एंड कितना स्ट्राइक रेट है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग की डाटा। और ये जो फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग का डाटा है ना दोस्तों, आफ्टर टॉस आपको बहुत हेल्प करेगा एक प्लेयर को सिलेक्ट करने के लिए कि ये ये खिलाड़ी कब क्या करते हैं, इसी से आपको पता चलेगा, ठीक है। फिर हम चेक करेंगे हेड टू हेड के डाटा। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों वेन्यू की डाटा। तो रोहित शर्मा आप लोगों को पता है हिटमैन जब चलता है 50 प्लस, नहीं तो 70 प्लस, नहीं तो 100 प्लस, नहीं तो 150 प्लस, ठीक है, इनका ऐसा ही सीन रहता है। अपना करियर में 250 से ज़्यादा मैच खेला है, 48 के एवरेज है जो कि अच्छा एवरेज है, 90 के स्ट्राइक में दोस्तों रन बना रहे हैं, मतलब जितना बॉल खेलता है दोस्तों उतना रन मारते हैं, ठीक है।
फास्टिंग में 53, 56 और 101 है। सेकेंड इनिंग में देख लो 46 है, 48 है, 86 है, 131 है, 81 है, 74 है। मतलब ये दोनों इनिंग्स में अभी करेंटली बहुत तगड़ा फॉर्म में है मेरे भाई, दोनों इनिंग्स में। तो इसको स्मॉल लीग में तो आप हटा नहीं सकते हो, तो स्मॉल लीग में आपको इसको पिक करना ही पड़ेगा। ओके, हेड टू हेड की अगर हम बात करें, 19 मैचेस में 45 के एवरेज में रन बनाया दोस्तों। हेड टू हेड में भी पूरा फोड़ डाला है। तो स्मॉल लीग में टीम में लेने के साथ साथ आप चाहो तो आज इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। ये है रोहित शर्मा की एनालिसिस। ओके, फिर हम चेक करेंगे शुभमन गिल। इनके बारे में आप लोगों को पता है, ये बहुत ही कम समय है अपना मतलब एक ऐसा पोजीशन बना लिया ना कि वर्ल्ड कप जैसा मैच में ये ओपन कर रहे हैं। आप लोगों को पता है कि ये सिर्फ आईपीएल खेलता था, फिर दोस्तों धीरे धीरे अपना करियर को धीरे धीरे डेवलप किए और आज की डेट पे ये इंडिया की एक ओपनर बैट्समैन है, वो भी रोहित शर्मा के साथ, ठीक है, वो भी वर्ल्ड कप जैसे मैच में। 38 मैच खेला, ज़्यादा मैच तो नहीं है, 66 के एवरेज में रन बनाया। फास्ट इनिंग में 104 है और दो दोस्तों 50 प्लस है। सेकेंड इनिंग में भी दोस्तों बहुत ही अच्छा फॉर्म में है। रिसेंटली भाई का डेंगू हुआ था, जिसके कारण थोड़ा वीक फील कर रहे शायद, ठीक है, एनर्जी शायद थोड़ा बहुत लॉस हो गया, इसलिए लास्ट का कुछ मैचेस में इनका स्कोर आप लोग अच्छा नहीं मिलेगा। वेन्यू पे एक मैच खेला दोस्तों, उसमें पूरी तरह से फेल रहा, तीन ही रन। स्मॉल लीग की अगर हम बात करें तो आपको इसको लेना ही पड़ेगा। बाकी जीएल में आप चाहो तो इसको कैप्टन दे सकते हैं, क्योंकि जब चलता है भाई 100 प्लस आराम से बना देगा। क्लियर। फिर आ जाएगा हमारा विराट भाई। इनके बारे में मैं कितना भी बोल दूं बहुत ही कम पड़ जाएगा, और मैं कुछ भी बोलूं, चाहे इसको टीम में हटाओ चाहे रखो, बट आप इसको तो पिक करके ही जाओगे, <laughs> मुझे पता है, ठीक है। फिर भी हम इसका स्टेट देख लेते हैं। फास्ट इनिंग में अच्छा है दोस्तों, सेकेंड इनिंग में भी अच्छा कर लेते हैं, हेड टू हेड में भी दोस्तों बहुत ही अच्छा खेला है, 35 मैच खेल के 1340 रन है, जो कि एक बहुत तगड़ा स्कोर मान सकते हैं। तो इनको भी आपको स्मॉल लीग में लेना पड़ेगा, साथ साथ आप इसको as a safe captain try कर सकते हैं अपना स्मॉल लीग टीम में, ठीक है ना। फिर आपको मिल जाएगा श्रेयस अय्यर, और एक नया खिलाड़ी, बट इन्होंने देखते देखते 52 मैचेस खेल लिया, ठीक है। 46 का एवरेज है इनका भी, फास्ट इनिंग में 105 है, 38 है, 28 है। फिर दोस्तों सेकेंड इनिंग में थोड़ा थोड़ा करके रन बनाए हैं इन्होंने, टीम को सपोर्ट करते रहते हैं। तो देखिए इनको आपको कब लेना है, ऊपर में है रोहित शर्मा, शुभमन गिल एंड विराट कोहली। अगर आप तीन में से किसी दो बैट्समैन को ड्रॉप कर रहे हो, उस सिचुएशन पे आप अय्यर को पिक करो। ऐसे करके आपको जीएल का टीम बनाना पड़ेगा, ठीक है। आप रोहित शुभमन को कर दिया ड्रॉप तो उस टीम पे आपको अय्यर को लेना ही पड़ेगा, या आपने विराट एंड रोहित को ड्रॉप किया तो उस टीम पे आपको अय्यर को लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ये नीचे आके मैच को थोड़ा बहुत संभाल लेगा और थोड़ा बहुत अगर संभाल लिया तो आराम से फिफ्टी जोड़ देगा। ओके, बाकी स्मॉल लीग में तो मैं इसको पिक नहीं करूंगा।
के राहुल, जब जब इनका बैटिंग आता है ये अच्छा स्कोर कर देता है। देख लो 50 प्लस है, 100 प्लस है, ठीक है, यहाँ पर भी 97 है दोस्तों, 58 है। इस ग्राउंड पे 9 मैचेस खेल के 210 ही रन बना पाया, ज़्यादा तो स्कोर नहीं है, सॉरी हेड टू हेड में। तो हेड टू हेड में अगर आप लोग इसको देखते हुए इसको ड्रॉप करना है तो आज चाहे तो इसको ड्रॉप कर सकती हो, क्योंकि विकेट कीपर सेशन पे दोस्तों आप लोगों को और भी अच्छा प्लेयर मिल जाएगा, ठीक है। तो आज का मैच में मैं इसको ड्रॉप करके ही चलूँगा, ओके। फिर हम बात करेंगे जादव के बारे में। तो जादव के बारे में भाई हम ओडीआई में ना बात करें तो बेहतर रहेगा, ये टी ट्वेंटी के लिए ही अच्छा है। रविंद्र जाडेजा देख लो भाई, फास्ट इनिंग में इसको विकेट नहीं मिल रहा है, बट सेकेंड इनिंग में दोस्तों इसको विकेट मिल रहा है। अगर आप इसको एज ए बॉलर पिक कर रहे हो तो ओनली सेकेंड इनिंग में पिक करना, जब इनका टीम बाद में बॉलिंग करेगा। अगर आप इनको एज ए बैट्समैन पिक कर रहे हो तो भी भाई कुछ भी नहीं कर रहा फिलहाल बैटिंग में, ठीक है। तो सेकेंड इनिंग में ये थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। फिर आपको मिल जाएगा मोहम्मद सामी, जिन्होंने अपना करियर में 95 मैचेस खेल के 176 विकेट लिया, ऑलमोस्ट हर एक मैच में दो करके, ओके ना। रिसेंटली पाँच पाँच विकेट का हेड हेड्रिक नहीं बोलेंगे, पाँच पाँच विकेट दोस्तों लिया है और सेकेंड में भी अच्छा है। हेड टू हेड में चौदह मैच खेल के इक्कीस विकेट है, तो ये स्मॉल लीग के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगा। स्मॉल लीग में तो इसको छोड़ना ही नहीं है। फिर आपको मिल जाएगा जसप्रीत बुमराह, इन्होंने भी दोस्तों 83 मैच खेल के 140 एक विकेट लिया है और रिसेंटली देख लो दो चार तीन ऐसे करके है और हेड टू हेड में छह मैच खेल के चौदह विकेट लिया है, मतलब दो से, से ज़्यादा, तो ये भी स्मॉल लीग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगा। नेक्स्ट प्लेयर दोस्तों मोहम्मद सिराज, 35 मैच में 60 विकेट, ये भी दो दो का रेशियो में विकेट निकल रहे हैं। हेड टू हेड में एक मैच खेला तो उसमें दो विकेट लिया था, तो ये भी हमारा टीम पे होना जरूरी है क्योंकि ये लो स्कोरिंग ग्राउंड है। क्या पता इंग्लैंड आज 200 या 250 में चपट हो जाए, यार अफगानिस्तान जैसा टीम में इंग्लैंड को हरा रहा है तो हमारा इंडिया तो उससे काफ़ी मतलब स्ट्रॉन्ग टीम है, ठीक है। तो इनके साइड से, आई मीन इंडिया के साइड से जितना इंपॉर्टेंट बॉलर से आपको लेना ही पड़ेगा। मोहम्मद सामी हो गया, बुमराह हो गया एंड सिराज हो गया, आपको तो लेना ही पड़ेगा, ठीक है। फिर कुलदीप यादव की अगर हम बात करें, अगर आपको एक स्पिनर बॉलर चाहिए हमारा इंडिया टीम की तो आप इसको ले सकते हो। मैं आफ्टर टॉस टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करूंगा कि मैं अपना टीम में कुलदीप यादव को पिक कर रहा हूं कि नहीं। बाकी सिराज, सामी एंड बुमराह तीन प्लेयर तो मेरा रहेगा ही, वो तो हटेगा नहीं, ठीक है। कुलदीप का फिफ्टी फिफ्टी चांस है। बाकी बेंचेस में मिल जाएगा ईशान किशन, शार्दुल ठाकुर, रविचंद्र अश्विन एंड हार्दिक पांड्या। इनमें से अगर कोई खेलेगा तो आप लोग स्टेट लिख के रख लो, ये काम में आ जाएगा। फिर भी मैं टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा नया नया जो भी प्लेयर्स आएगा उनका स्टेट, ठीक है। तो ये था हमारा इंडिया टीम की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन और बेंचेस प्लेयर्स की डाटा। आई होप आप लोगों को सारा कुछ समझ में आ गया। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं और चेक कर लेंगे इंग्लैंड की प्लेयर्स की। जॉनी बेयरस्टो ये एक ऐसा खिलाड़ी है, मतलब इनके बारे में प्रेडिक्शन करना मैं तो क्या भाई भगवान भी नहीं कर सकती। ये खुद नहीं जानते हैं कि आज ये जीरो पे आउट होगा या पचास जोड़ेगा या सौ जोड़ेगा, इसको खुद को ही नहीं पता। ये दोस्तों एक मिस एंड हिट प्लेयर है। आप देखिए, हम लोग अगर तीनों इंडियन बॉलर्स को पिक कर रहे हैं जो कि शुरुआत का ओवर डालेगा, तो हम किस लिए पिक कर रहे हैं? ताकि उनको विकेट मिलेगा। अब शुरुआत में अगर विकेट लेगा इंडियन बॉलर तो किसको आउट करेगा? जॉनी बेयरस्टो को। तो उस हिसाब से हम इस खिलाड़ी को ड्रॉप करेंगे। बाकी जीएल में आप तुक्का मार सकते हैं क्योंकि ऐसा खिलाड़ी आपको जीएल ही जिता सकते हैं, ठीक है। फिर आपको मिल जाएगा दोस्तों हैरी ब्रुक। भाई मैं इसके बारे में क्या ही बोलूं, टीम इसको बार बार अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं बट ये कुछ कर नहीं पा रहा है। आप लोग देख लो इनका स्टेट 26 मैच खेल के 61 का तो एवरेज है, ठीक है, पर रिसेंटली इन्होंने सेकेंड इनिंग में दोस्तों उतना कुछ नहीं कर पाया, फर्स्ट इनिंग में थोड़ा ठीक ठाक है। तो अगर आपको लेना है तो ओनली आप इसको फास्ट इनिंग में ट्राई करना, सेकेंड इनिंग में तो बिल्कुल ना ले, ठीक है। फिर आपको मिल जाएगा जो रूट, जिन्होंने अपना करियर में बहुत ज़्यादा मैचेस खेल के रखा है, 167 एंड 48 का एवरेज है। रिसेंटली आप लोग देख लो, फर्स्ट इनिंग में अच्छा किया है, सेकेंड इनिंग में भी अच्छा है। ये टीम का एक ऐसा प्लेयर है जो कि टीम को संभाल कर खेलेगा, ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में अपना विकेट दे देगा। अगर 10 बॉल खेलेगा तो वो भी दोस्तों टिक कर खेलेगा। हाँ, लक बाई चांस अगर हो गया आउट तो हो गया, ठीक है। तो इसको हमारा टीम पे रखना पड़ेगा क्योंकि ये टेक्निकल बैट्समैन है। जॉस बटलर की अगर हम बात करें, जॉस द बॉस, आप लोगों ने यह नाम तो सुना ही होगा। तो जॉस उसी दिन मारेगा जब इनका टीम मतलब जल्दी ऊपर ऑर्डर, जल्दी अगर आउट होता है तो जॉस आके अपना काम करेगा, सेवेंटी प्लस ऐसे कुछ रन बनाते हैं। और इसीलिए फास्ट इनिंग में इनका अच्छा रिकॉर्ड है, सेकेंड इनिंग में दोस्तों उतना अच्छा नहीं है। तो आपको इनको लेना है तो ओनली फास्ट इनिंग में पिक करना, सेकेंड इनिंग में लेने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। स्टेट आप लोगों को मिल गया। नेक्स्ट हम देखेंगे बेन स्टोक्स। बेन स्टोक्स का क्या ही मैं बोलूँ, शुरुआत का मैचेस तो खेला ही नहीं, अभी आया है, पता नहीं इनका मूड क्या रहता है। जब हम इससे मिले थे चेन्नई में तब ये स्विमिंग पूल के आसपास में घूम रहा था चड्डी पहन पहन के, ठीक है। हम सेल्फी मांग रहे थे, ओ नो सेल्फी नो ऐसे बक रहा था, ठीक है। तो इनका मूड हो गया कि वर्ल्ड कप मुझे खेलना है, तो आ गया खेलने में। बाकी स्टेट की अगर हम बात करें ठीक ठाक है दोस्तों, बॉलिंग अगर करेगा तो ये अच्छा कर सकते हैं क्योंकि हेड टू हेड में सत्रह मैच खेला था और आप लोग देख लो थर्टी फोर का एवरेज और साथ में तेरह विकेट भी लिया है। तो बॉलिंग साथ में डालेगा तो दोस्तों ऑब्वियसली टीम में लेना, बाकी ड्रॉप ही करना। लियाम लिविंगस्टोन, ये भी दोस्तों एक पार्ट टाइमर बॉलर है, साथ में मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, मतलब एज ए आप लोग ऑलराउंडर मान सकते हैं। तो आप चाहो तो इनको भी पिक कर सकते हो, ठीक है, बट स्मॉल लीग में मैं तो इस पिक करूंगा इसको। फिर आपको मिल जाएगा मोइन अली।
हेड टू हेड की डाटा जब मैं बात कर रहा था तो मोइन अली के बारे में ऑलरेडी बताया था कि ये थर्टी प्लस हर एक मैच में बना रहा था हेड टू हेड में, और इसलिए हेड टू हेड में ट्वेंटी सिक्स का इनका एवरेज भी है। और बैटिंग से रिसेंटली दोस्तों उतना कुछ नहीं है, बट बॉलिंग से सेकंड इनिंग में दोस्तों तबाही मचा कर रखा है, लाइक जाडेजा। ओके, तो मोइन अली को भी आप लोग सेकंड इनिंग में ट्राई करना। आदिल रशीद की अगर हम बात करें, रिसेंटली दो दो तीन तीन विकेट लिया, सेकंड इनिंग में तीन तीन चार चार विकेट लिया, हेड टू हेड में आठ मैच में नौ विकेट। तो ये आपका स्मॉल लीग का एक ट्रॉम्प पिक का काम करेगा, ठीक है। कौन? आदिल रशीद। आप अपना टीम में इसको शामिल कर सकते हैं। फिर आपको मिल जाएगा दोस्तों क्रिस वोक्स, इन्होंने भी दो दो करके विकेट लिया, एक एक करके आराम से तो विकेट निकाल रहे हैं। हेड टू हेड में बारह मैच में सत्रह लिया है दोस्तों, बट मुझे नहीं लगता कि आज का मैच में इसको एक से ज़्यादा विकेट मिल पाएगा, तो इसलिए आज मैं इसको कर दूंगा ड्रॉप। ओके, फिर आपको मिल जाएगा मार्क वुड, इनका एक्सपीरियंस देख लो, हर एक मैच में जब मिलता है दो नहीं तो तीन, देख लो बहुत ही कम मैच है दोस्तों जहां पर इनको एक विकेट मिला। तो Chris Wood and Mark Wood में से अगर sorry Chris Woakes and Mark Wood में से अगर हम कंपेयर करें तो दोस्तों मैं इसी के साथ जाना पसंद करूंगा, क्लियर ना। फिर लास्ट प्लेयर इनके साइड से आपको दोस्तों मिल जाएगा डेविड विली। इन्होंने भी अपना करियर में हेड टू हेड में नौ मैचेस खेला, नौ विकेट ही लिया है, एक या दो विकेट इनको भी आराम से दोस्तों मिल सकते हैं, चाहो तो आप इसको भी जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हैं। बेंचेस में सैम कुरान टॉपली खेलेगा तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि हेड टू हेड का इनका डाटा खतरनाक था, एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में छः विकेट, एक बहुत बड़ा ट्रम्प पिक का काम करेगा, खेलेगा तो इनको छोड़ना नहीं है भाई। तो बेंचेस का कुछ डाटा है, आप लोगों को देखना है तो देख लो। तो ये था दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन, साथ में बेंचेस प्लेयर्स की एनालिसिस। आप जो बचा है दोस्तों हमारा फैंटेसी टीम, मैं वीडियो में कभी भी फैंटेसी टीम प्रोवाइड नहीं करता हूं, क्योंकि उस टीम को लगाकर बहुत लोग सो जाते हैं और प्लेइंग इलेवन पे अगर आ, कोई भी प्लेयर मतलब बाहर हो जाते हैं तो उनका ऐसे नुकसान होता है। तो इसीलिए final update and final team के लिए हमारा टेलीग्राम पर एक चैनल बनाया गया है जिसका नाम है Smart Fantasy, ठीक है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर जल्दी से ज्वाइन कर लो। और मैच शुरू होने से 30 मिनट पहले आप हमारा Smart Fantasy टेलीग्राम चैनल पर एक्टिव रहना, वहीं पर हम लोग सारा कुछ अपडेट करते रहेंगे। ओके दोस्तों, thank you, best of luck.